हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Jitendra Thawait CGPSC handwritten notes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CGPSC प्री और मेंस को ध्यान में रखते हुए अपने प्राचीन इतिहास को आगे बढ़ाते हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, जिससे अक्सर क्वेश्चन बनते हैं। आज का हमारा टॉपिक है आश्रम व्यवस्था। इसमें क्या है, पुराने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को भी सम्मिलित करते हुए हम लोग क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। चलिए देखते हैं। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए देखते हैं आश्रम व्यवस्था। आश्रम श्रम धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है अपने उद्देश्यों के पूर्ति हेतु प्रयास करना। ठीक है, किससे बना है? श्रम धातु से। क्या होता है अर्थ, क्या होता है? अपने उद्देश्यों की पूर्ति हेतु प्रयास करना। छांदोग्य उपनिषद में तीन आश्रमों का उल्लेख मिलता है और जवाली उपनिषद में चार आश्रमों का उल्लेख मिलता है। तो तीन आश्रमों का उल्लेख किसमें मिलता है? छांदोग्य उपनिषद में। जवाली उपनिषद में क्या है? चार आश्रमों का उल्लेख मिलता है। आगे एक आध वीडियो हम लोग उपनिषद पर भी बना देंगे। सभी वेद उपनिषद, वेद को बन चुका है, उपनिषद, वेदांत, इन सब पर बनाएंगे। भारतीय समाज का आयु के आधार पर विभिन्न आश्रमों में वैज्ञानिक वर्गीकरण किया गया है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं आश्रम के प्रकार। पहला क्या है? ब्रह्मचर्य आश्रम। इस आश्रम में केवल एक पुरुषार्थ धर्म की पालना की जाती है। एक पुरुषार्थ धर्म की पालना की जाती है ब्रह्मचर्य में। इस आश्रम में व्यक्ति को विभिन्न विषयाकारों से दूर रहते हुए स्वविकास पर केंद्रित रहना होता है, अर्थात अपना विकास करना है, सभी चीज़ से दूर होकर ये समय ये ऐसा है कि अपना विकास। इस आश्रम में व्यक्ति के अहम को खत्म करने के लिए भिक्षावृत्ति का प्रावधान रखा गया है। जो अहम आ जाता है अपने अंदर, उसको खत्म करने के लिए भिक्षावृत्ति का प्रावधान रखा गया जाता था। ब्रह्मचर्य के दो प्रकार होते थे, थोड़ा डिटेल में देख रहे हैं हम लोग। ब्रह्मचर्य के कितने? दो प्रकार, उपकुर्वाण और नैष्ठिक या अंतेवासी। अब उप पहला देखते हैं उपकुर्वाण। वे ब्रह्मचारी जो वैदिक शिक्षा पूर्ण करने के पश्चात समावर्तन संस्कार के माध्यम से गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर जाते हैं। हम लोग ये पढ़ चुके हैं, पच्चीस वर्ष की आयु में होता है समावर्तन संस्कार। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोग को बताया है। तो जब पच्चीस वर्ष के हो जाते हैं तो जब विद्या ग्रहण करने के पश्चात ये संस्कार होता है, तो इसमें क्या होता है, जो घर चले जाते हैं ये संस्कार के बाद, वो क्या कहलाते हैं? उपकुर्वाण। ठीक है, और नैष्ठिक या अंतेवासी, ये क्या होता है देखते हैं। वे ब्रह्मचारी जो अपनी वैदिक शिक्षा पूर्ण करने के उपरांत गुरुकुल में ही रह जाते हैं, उनको क्या बोला जाता है? नैष्ठिक या अंतेवासी। दोनों ध्यान रखना।
वे ब्रह्मचारी वेदों के अध्यापन का कार्य करते थे, अध्यापन का कार्य करते थे और गृहस्थ आश्रम में प्रवेश नहीं करते हैं। मतलब वही है कि जो नैष्ठिक या अंतेवासी उन लोग क्या करते, घर वापस नहीं जाते, कौन सा संस्कार नहीं करते, तो समावर्तन संस्कार नहीं करते। ये ब्रह्मचारी क्या है, यहीं पढ़ाने लग जाता है, अध्यापन अध्यापन का कार्य करने लगते हैं। अब दूसरा आश्रम के बारे में देखते हैं, गृहस्थ आश्रम। इस आश्रम में व्यक्ति अपने सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करता है। व्यक्ति धर्म, अर्थ और काम पुरुषार्थ की पालना करता है। व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों के लिए धन का संग्रह करता है। इस आश्रम में व्यक्ति तीन ऋणों से उऋण होता है, अर्थात मुक्त होता है, तथा पांच महायज्ञों का आयोजन करता है। पिछले वीडियो में मैंने बोला था कि हम पांच महायज्ञों के बारे में पढ़ेंगे और कौन कौन से तीन ऋण हैं जिससे गृहस्थ आश्रम में मुक्त होते हैं, उन ऋणों को भी पढ़ेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं तीन ऋण क्या क्या होते हैं। एक ऋषि ऋण होता है, देव ऋण होता है और पितृ ऋण होता है। तो ऋषि ऋण पहला क्या होता है, ऋषि ऋण। ऋषियों ने हमें वैदिक साहित्य दिया, ऋषियों के द्वारा हमें ज्ञान दिया गया, वेदों का अध्ययन कराया गया है। इस ऋण से मुक्त होने के लिए हमें वेदों का अध्ययन करना चाहिए और फिर शिक्षा का प्रसार प्रसार करना चाहिए। मतलब हम लोग को ऋषि ऋण से मुक्त होना क्या करना चाहिए, वेदों का अध्ययन करना चाहिए तथा शिक्षा का प्रचार प्रसार करना चाहिए। ठीक, अगला क्या होता है, देव ऋण होता है। इस भौतिक जगत की रचना देवताओं द्वारा की गई है। प्रकृति के संसाधनों का उपभोग हमें विवेकशील तरीके से करना चाहिए। ठीक है, विवेकशील तरीके से हमको क्या करना चाहिए, प्रकृति के संसाधनों का उपभोग करना चाहिए। इस प्रकार हम इस ऋण से मुक्त हो पाएंगे। ठीक है, देव ऋण। अब तीसरा और अंतिम ऋण देखते हैं, पितृ ऋण। धर्म अनुसार विवाह कर संतानोत्पत्ति से हम इस ऋण से उत्पन्न हो, मुक्त हो सकते हैं। तीसरा ऋण क्या होता है, पितृ। इसमें क्या होता है, हम लोग जब शादी करते हैं, फिर हम लोग जब संतान उत्पन्न होता है तो उससे हम लोग क्या पितृ से मुक्त हो जाते हैं, अपना कुल को आगे बढ़ाते हैं इस कारण। तो ये तीन प्रकार के ऋण हो गए, क्या क्या, ऋषि ऋण, देव ऋण, पितृ ऋण। ठीक है, अब इसमें से एक क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन को यहीं पे लिख दिया मैं। ऋण और रित में क्या अंतर होता है, ऋण और रित में, रित रित ये रित चली आई वाली है। ठीक है, ऋण से आप क्या समझते हैं, इसको आप लोग क्वेश्चन बना के आंसर बना लेना आप लोग। ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं पांच महायज्ञ के बारे में, क्या क्या महायज्ञ होते हैं। ब्रह्मा यज्ञ, पहला क्या होता है, ब्रह्मा यज्ञ। ऋषियों के प्रति सम्मान को प्रकट करने के लिए इस यज्ञ का आयोजन किया जाता था, जिन्होंने वैदिक साहित्य की रचना की है। जो वैदिक साहित्य की रचना है उनको हम लोग क्या सम्मान प्रकट करने के लिए ब्रह्म यज्ञ करते हैं। दूसरा क्या होता है, दैव यज्ञ। देवताओं के प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए अग्नि के माध्यम से यज्ञ का आयोजन किया जाता है। अग्नि को देवताओं व मनुष्यों के बीच मध्यस्थ माना गया है, इसीलिए हम लोग कुछ भी यज्ञ होता है तो आग जला के हवन कुंड बनाते हैं, क्योंकि ये माध्यम है मनुष्य और देवताओं को के बीच का एक माध्यम क्या होता है? अग्नि है। तो तीसरा, दूसरा क्या होगा? दैव यज्ञ। अब तीसरा क्या बोल देखते हैं? पितृयज्ञ। पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान और श्राद्ध का आयोजन किया जाता है, उससे क्या है? मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो ये पितृयज्ञ कहलाता है उस समय। चौथा क्या है? अतिथि या मनुष्य यज्ञ। घर आए मेहमानों के प्रति सम्मान भाव, सम्मान का भाव रखना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल रखते हैं। अतिथि देव भव। हमारी संस्कृति में अतिथि को देवता के समतुल्य माना गया है। अतिथि देव भव। भूत यज्ञ, पांचों अंतिम में क्या होता है? भूत यज्ञ। कई बार पूछा है। नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए व्यक्तियों को पक्षियों और कीटों को भोजन कराना चाहिए। जो नकारात्मक शक्ति है उसको दूर क्या है? व्यक्तियों को पक्षियों और कीटों को भोजन कराना चाहिए। ठीक है, सभी पक्षियों और कीटों को भोजन कराया जाए। पांच महा, अब क्या क्या क्वेश्चन बना हुआ था? पांच महायज्ञों के बारे में लिखिए, दो नंबर में बना था। तो पांचों महायज्ञ के बारे में हम लोग पढ़ लिए। अर्थ पुरुषार्थ के अर्जन की अनुमति केवल इस आश्रम में दी गई है। ठीक है, मतलब कौन सा आश्रम में अर्थ की अनुमति दी गई है? तो, तो किसमें दी गई है? तो अपना गृहस्थ आश्रम में दी गई है। गृहस्थ आश्रम में रहते हुए हम लोग क्या धन की धन को इकट्ठा कर सकते हैं। अब तीसरा क्या हो गया? वानप्रस्थ आश्रम। वानप्रस्थ का शाब्दिक अर्थ है वनों की ओर प्रस्थान करना। इस आश्रम में व्यक्ति समाज के कल्याणकारी कार्यों में भाग लेता है, जहां व्यक्ति नई पीढ़ी के मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। व्यक्ति क्या है? नई पीढ़ी के मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। व्यक्ति युवाओं को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करता है। इससे आश्रम का मुख्य उद्देश्य आर्थिक समस्याओं को कम करने से है। ठीक है, यह हो गया अपना कौन सा आश्रम? तीसरा है वानप्रस्थ आश्रम। वनों की ओर जाना, आश्रम में व्यक्ति के सामाजिक कल्याणकारी कार्यों में भाग लेना, नई पीढ़ी को मार्गदर्शन देना, उन्हें शिक्षा ग्रहण, निःशुल्क शिक्षा देना, ठीक है, ये सब हमारा उद्देश्य रहता है। फिर अंतिम, और ये अंतिम आश्रम क्या होता है? संन्यास आश्रम। इसमें व्यक्ति घुमक्कड़ जीवन जीता है तथा लोगों से अपने अनुभव साझा करता है। इसमें व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है। ठीक है, ये चारों आश्रम के बारे में हम लोग पढ़ लिए, चार आश्रम क्या क्या होते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन बना हुआ है मेंस में, आश्रम व्यवस्था का महत्व। व्यक्ति मानवीय मूल्यों का विकास होता है, समाज को आर्थिक समस्या एवं बेरोजगारी का सामना नहीं करना पड़ता, क्योंकि हम लोग क्या है आश्रम में जाते हैं तो सभी जीवन व्यापन कैसे करना है इन सब के बारे में सीखते हैं।
नई पीढ़ी को हमेशा मार्गदर्शन मिलता है, ठीक है, नई पीढ़ी में मार्गदर्शन मिलता है। व्यक्ति में स्वनियंत्रण व स्व अनुशासन का विकास होता है। वह व्यवस्था समाज के वैज्ञानिक वर्गीकरण पर आधारित थी। आश्रम व्यवस्था वैज्ञानिक के वैज्ञानिक वर्गीकरण पर आधारित थी। आश्रम व्यवस्था वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसको बांटा गया था। इस प्रकार इसका क्या है, हम लोग महत्व को लिख सकते हैं। ठीक है, ये दो नंबर पूछा हुआ था, आश्रम व्यवस्था का महत्व लिखिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हम लोग के जो आगे आने वाले वीडियो को आप लोग को नोटिफिकेशन मिलते रहे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और जल्दी जल्दी वीडियो हम लोग बना सकें। Thank you.